सुप्रीम कोर्ट और विभिन्न प्रदेशों के उच्च न्यायालय द्वारा ऑक्सीजन की कमी और आपदा से निपटने में उजागर हो रही अव्यवस्था को लेकर सरकार की कार्यप्रणाली के विषय में की जा रही टिप्पणियों तथा महत्वपूर्ण दिशा निर्देशों को केंद्र सरकार की कार्यप्रणाली खुद व्याख्यान कर रही है। हमीरपुर में कांग्रेस प्रदेश प्रवक्ता प्रेम कौशल ने कहा कि अदालतों की टिप्पणियों और निर्देशों के चलते सरकार की विफलता और कुप्रबंधन की भी पोल खुल रही है। उन्होंने केंद्र सरकार को कोरोना महामारी के दौरान असंवेदनशील सरकार करार दिया और जान गंवा चुके लोगों के आश्रितों को मुआवजा देने की मांग की। प्रेम कौशल ने कहा कि प्रधानमंत्री और बीजेपी नेता विपक्ष के ऊपर राजनीति करने का आरोप लगा रहे हैं, जबकि सच्चाई ये है कि सरकार की प्राथमिकताओं में जनता को आपदा से बचाना था ही नहीं। सरकार और प्रधानमंत्री की प्राथमिकता तो खुद के लिए सोलह हजार करोड़ की कीमत वाले हवाई जहाज खरीदना, बाईस हजार करोड़ की लागत से नए संसद भवन के साथ आलीशान प्रधानमंत्री निवास बनाने की थी और कोविड वायरस से जनता को बचाने की तैयारी की बजाय सरकार का फोकस ऐसे ही विलासितापूर्ण प्रोजेक्ट के ऊपर रहा। परंतु यदि सरकार ने इसमें रहते ध्यान देते हुए तैयारी की होती तो हजारों जिंदगियों को बचाया जा सकता था। वहीं प्रेम कौशल ने मांग करते हुए कहा कि ऑक्सीजन की कमी और स्वास्थ्य विभाग में व्यवस्थाओं की कमजोरी की वजह से हजारों लोग जान गंवा चुके हैं। महामारी का प्रकोप बढ़ता जा रहा है। सरकार ने लोगों को भगवान भरोसे छोड़ दिया है। कौशल ने कहा कि ऑक्सीजन और वेंटिलेटर की कमी से दम तोड़ती जिंदगियों के लिए जिम्मेदारी निश्चित की जानी चाहिए और मांग की कि महामारी में जान गंवा चुके लोगों के आश्रितों को उचित मुआवजा दिया जाना चाहिए।
माननीय सुप्रीम कोर्ट और अलग अलग प्रदेशों के जो उच्च न्यायालय हैं, उनसे कोविड नाइन्टीन महामारी जो है, उसकी प्रबंधन व्यवस्था और ऑक्सीजन की जो कमी है देश के अंदर, उसको लेकर जो टिप्पणियाँ और निर्देश सरकार को दिए जा रहे हैं, उनकी वजह से देश की जो महामारी से त्रस्त जनता है, उसकी एक उम्मीद जगी है, राहत की, व्यवस्थाओं में सुधार की। और सुप्रीम कोर्ट और विभिन्न हाई कोर्ट्स की ये टिप्पणियाँ और सरकार को दिए जाने वाले निर्देश सरकार की लापरवाही, कुप्रबंधन और अव्यवस्था को भी उजागर करते हैं। हालांकि प्रधानमंत्री और भारतीय जनता पार्टी के नेता लगातार जो देश की विपक्षी पार्टियां हैं, विपक्षी नेता हैं, सरकार की व्यवस्थागत जो कमियां हैं, ऑक्सीजन की कमी देश के अंदर है, वेंटिलेटर्स की कमी है और उपकरणों की कमी है, वैक्सीन का जो एक साइकिल सिस्टम है उसमें लूपहोल्स हैं, इन चीज़ों को उजागर करने को लेकर आरोप लगा रहे हैं कि विपक्ष और विपक्षी नेता राजनीति कर रहे हैं, परंतु सुप्रीम कोर्ट और विभिन्न हाई कोर्ट्स द्वारा इन मुद्दों पर की जा रही टिप्पणी और दिशा निर्देश अपने आप में सरकार की कार्यप्रणाली जो है उसको परिभाषित करते हैं, उसकी व्याख्या करते हैं। दरअसल सरकार की और प्रधानमंत्री की प्राथमिकता, मैं समझता हूं कि ना ये महामारी थी, न इस महामारी से देशवासियों को बचाना था। सरकार की और प्रधानमंत्री की प्राथमिकता में सोलह हज़ार करोड़ रुपए के विमान खरीदना, बाईस हज़ार करोड़ रुपए की लागत से संसद भवन और प्रधानमंत्री निवास जैसे जो विलासितापूर्ण प्रोजेक्ट्स हैं वो थे, और सरकार का फोकस भी इन्हीं के ऊपर रहा, बजाय इसके कि कोरोना महामारी से देशवासियों को बचाने के लिए क्या उपाय किए जाने चाहिए, किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी, उनके ऊपर फोकस किया जाता। आज हज़ारों लोग जो हैं वो ऑक्सीजन की कमी की वजह से, ऑक्सीजन उपलब्ध नहीं होने की वजह से, वेंटिलेटर नहीं मिलने की वजह से अपनी जान गंवा चुके हैं। और देश के अंदर हज़ारों ऐसे लाखों परिवार हैं जो पूरी तरह से बर्बाद हो चुके हैं, तबाह हो चुके हैं। ऐसा लगता है कि देश के अंदर एक असंवेदनशील सरकार जो है वो सत्ता में है।
जो परिवार अपने प्रियजनों को इस महामारी के दौरान खो चुके हैं, जिन जिंदगियों को बचाया जा सकता था, सरकार की विफलता और नाकामी की वजह से उनको अपनी जानें गंवानी पड़ी। हम सरकार से ये मांग करना चाहते हैं कि कोरोना महामारी में इस आपदा के दौरान जिन लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी है, जिनकी जान गई है, उनके आश्रितों को सरकार उचित मुआवजा।